जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। आमतौर पर बच्चों को माँ बाप ने ये कहते सुना कि बेटा तेरे को बड़ा होकर बड़ा आदमी बनना है। हर आदमी के मन में एक ललक होती है, खातियों के मन में एक बहुत ज़्यादा ये भावना है कि बड़ा आदमी बनना है, बड़ा आदमी बनना है। उन्हें पता नहीं कि बनना क्या है, लेकिन बड़ा आदमी बनना है। हर व्यक्ति के लिए उसके क्राइटेरिया अलग अलग होते हैं। उसके लिए छोटी छोटी चुनौतियाँ छोटी छोटी योग्यताएँ छोटी छोटी मुकाम उसके लिए, या बड़ा मुकाम, छोटा मुकाम, उसके पारिवारिक पृष्ठभूमि या उसके इर्द गिर्द के लोग या उसने जो चीज़ें देखी है, वो उसे बड़ा आदमी बड़ा आदमी की एक परिभाषा हो जाती है और उस ओर पर वो व्यक्ति काम करता है। सबसे पहली और मुख्य बात मैं कह देना चाहता हूँ कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट्स में लिखिए ओम नमः शिवाय। और अगर आपको कंसल्ट करना है तो शुल्क लागू है दोस्तों, इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करें और वहाँ से अपॉइंटमेंट लेकर मुझसे बात आप कर सकते हैं। देखिए, पहली बात तो यह है कि क्या आपने मन में सोचा है कि हम भी बड़ा आदमी बनेंगे, हाँ या ना? जरूर कमेंट्स में मुझे ये बताएं कि बड़ा आदमी, जो भी जितना बड़ा आदमी है वो ईश्वर का उतना बड़ा भक्त है। ये एक कॉमन सी बात है जो सब में देखी है। बस चीजें ये है कि बहुत से लोग भक्ति प्रकट कर देते हैं और बहुत से लोग अंदर से भक्तिमय होते हैं, मतलब अपनी जो निजी लाइफ है वो बाहरी तौर पर नहीं ज-, आ, आने देते हैं। वो एक घंटे मंदिर में बैठकर पाठ करते हैं और सुबह शाम दोनों, चाहे इतना बिजी शेड्यूल है, इतना बड़ा आदमी है या जीवन में जो भी चीज़ें उसके पास है, वो उतना बड़ा भक्त होता है। तो एक कॉमन चीज़ें मिलेगी, इसलिए आप जो भी हैं, जिस भी हालात में हैं, चाहे आपके पास कुछ हो नहीं हो, अपने इष्ट का, अपने प्रभु का स्मरण और मनन और उस पर पूर्ण विश्वास आप रखें। और उसके विश्वास में एक चीज़ जरूर ये याद रखें कि उसमें आपकी पूर्ण ईमानदारी होना जरूरी है। दुनिया चाहे कितनी नेगेटिव हो, दुनिया चाहे कितनी भी धोखेबाजी करे, दुनिया जो भी एक करे, पर आपने अपने इष्ट का जो भी दायित्व है या इष्ट की जो भी बातें हैं उन्हें पूरा फॉलो करें। अब बहुत से लोग ये बोलेंगे हमारा इष्ट है ही नहीं, हमारे तो भगवान है ही नहीं, और यहाँ पर एक कंफ्यूजन वाली बात आ गई कि उन लोगों के लिए निवेदन है कि आप शिव का वंदन करा करें, आप शिव जी का वो अपना गुरु मान ले, ओम नमः शिवाय का जाप करते रहें। और ये बात हमेशा, कोई भी गलत काम या कोई अनैतिक कार्य करते वक्त ये बात हमेशा रखें ध्यान में कि मुझे मेरा शिव, मेरा गुरु देख रहा है और मेरे जो मैं काम कर रहा हूँ, जिसमें मेहनत कर रहा हूँ, क्या मैं हंड्रेड परसेंट मेहनत दे रहा हूँ, क्या मैं अपनी आलस्य को छोड़ रहा हूँ उसमें, क्या अपनी आलस्य के चक्कर में मैं काम को पूरा नहीं कर रहा हूँ। जब आपको ये बात का मन में भाव आ जाएगा कि मेरा शिव मुझे देख रहा है, कड़ी मेहनत पूरी श्रद्धा के साथ वो आपके रास्ते बनाएगा। आप सिर्फ मेहनत करते जाना, आपको फल मिलता जाएगा। जो भी सेक्टर, जो भी विभाग, जो भी क्षेत्र, हर एक क्षेत्र में जहां आपकी इच्छा हो सफलता मिलेगी। तो यही है दोस्तों बड़ा आदमी बनने के जो सच बात है वो है, चुनौतियां कितनी भी आए उनसे लड़कर हमें रास्ता खोजना है और चीज़ों को सही करना है। अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। जय भोलेनाथ।